नमस्कारम, आप देख रहे हैं samvaad कार्यक्रम। प्रतिदिन की ही तरह आज भी मैं आप लोगों के सवाल लूँगा और उन पर चर्चा करूँगा। चर्चा से नई नई बातें निकलेंगी। लेकिन आज एकादशी है, इसलिए आप सभी को मैं शुभकामनाएं देता हूं। परमात्मा करे आपका आध्यात्मिक, मानसिक, बौद्धिक, वैचारिक सब तरह का बल बढ़े। आप एक दिन अनाज को ना लेकर के हल्का रहने दें पेट को। और कई लोग कहते हैं मुझे तो बड़ी भूख सताती है। मैंने सुबह एक कटोरी उबले हुए आलू, उसमें थोड़ा सा सेब था कटा हुआ छोटा छोटा, और थोड़ा सा उसमें ऊपर से डाल दिया मूंगफली, शायद एक मुट्ठी से भी कम, जो एक मुट्ठी के अंदर आ जाए, और आठ दाने उसमें काजू के थे। काजू किसी के पास ना हो तो किशमिश आदि डाल ले, मुनक्का डाल ले बीज निकाल के। ये सब मिलाया मैंने, थोड़ा नमक मिलाया, थोड़ा छाछ मसाला डाला और थोड़ा इमली डाल दी ऊपर से। इमली की जगह कभी-कभी नींबू डाल लेते हैं। ऐसा नहीं कि हम हमेशा यही लेते हैं, लेकिन एकादशी थी, मेरे मेरे मन में आया कि चलो आज अनाज नहीं लेना, ये ले लेते हैं। और सुबह से लिया है, मन बहुत तृप्त है, शांत है। एक बार सायकाल को ले लेंगे, दोपहर को थोड़ा भूख लगेगी तो नींबू पानी आदि लेंगे। सायकाल को क्या लेंगे? सायकाल को दूध ले लेंगे। दूध नहीं मन करेगा किसी दिन तो मूंग का पानी ले लेंगे, हरी मूंग का। हालांकि वो भी इसमें ग्रेन्स वगैरह में आती है, लेकिन मैं अपने लिए, मेरे को अच्छी लगती है। मैं आने अपना व्रत आप बनाया हुआ है, मैं इसको इसमें छूट मानता हूँ, मुझे अच्छी लगती है। दूध की जगह ही होती है वो भी, दूध मिल जाए या मूंग की हरी दाल मिल जाए पतली पतली, जीरा और नमक वाली, दोनों एक ही बात है। तो इसमें आज का दिन निकल जाएगा। अगले दिन से फिर हाजमा तेज हो जाएगा, थोड़ा शांति मिल जाती है पेट को, रिलैक्स हो जाता है। ये छोटे छोटे जो नेगेटिविटी तंग करती, कई बार स्ट्रेस बेवजह का, लोग कहते हैं मेरे को कि हमें समझ नहीं आ रही, ये चुप चुप रहते हैं, अपने परिवार की समस्याएं लोग मेरे से शेयर करते हैं ना, मैं उनको बोलता हूँ कि उनके अंदर ये जो तनाव, ये तरह तरह के जो नेगेटिव हार्मोन्स, केमिकल्स ब्रेन में हैं, ये उपवास से अपने आप ही चले जाएंगे, आप करके तो देखें। तो जाहिर सी बात है, लोग सुनते बहुत हैं लेकिन करते कुछ हैं, उसमें से जो करते हैं वो पाते हैं। खैर, कुछ सवाल लेते हैं। पहला सवाल शशि शेखर जी का, मुझे आत्महत्या करने की इच्छा होती है, क्या करूं? आत्महत्या करना बड़ा सरल है और इसकी बातें करना भी बड़ा सरल है।
दोनों ही चीज़ों से कठिन है। जिन चीज़ों से दुखी हो उनको छोड़ दो, अपने हाथ में लेना बंद कर दो, अपने दिमाग में उनका बोझ लेना बंद कर दो। कई बार इंसान अपने अनुसार किसी चीज़ को चलाने की कोशिश करता है और वो नहीं होती, उल्टा हो जाता है। ज़िंदगी ऐसे लगती जैसे तहस नहस हो गई। लेकिन जब सोचेंगे ही नहीं, मान के चलिए कि आप नहीं सोच रहे हैं, आप कहते हैं जो परमात्मा करे ठीक होगा। कई कई बार बहुत कुछ उल्टा भी होता है, लेकिन इतना अगर भरोसा जाग जाए ना कि नहीं, अगर ये बहुत सारे नुकसान भी हुए हैं, ये मेरी भलाई के लिए है, मुझे बहुत सारे लेसन्स लेने हैं इसमें से, बहुत सारी शिक्षा इकट्ठी करनी है इसमें से, मुझे सजग होना है और सावधान होना है। और आप आत्म जागरण करिए, अपने अंदर से जागो राजे, आप करके देखो, सब कुछ छोड़ो, एकांत में चले जाओ, यूं भी तो मरने वाले हो, जाओ फिर जा कर के पहाड़ियों में रह लो, कुछ देखो प्रकृति का कुछ जा कर के, वहाँ मरने से कम नहीं है, मरना ही है तो गाड़ी के नीचे आके क्यों मरते हो, जाओ शेर के पास जाओ, कुछ जंगलों में विचरो। मैं आपको कोई मरने की प्रेरणा नहीं दे रहा हूँ, कोई कार्यक्रम को गलत अर्थ में ना ले ले, लेकिन आप जाइए ना, फिर वन निकल जाइए। बहुत पुराने समय का इतिहास पढ़ो, बहुत सारे लोग वैराग्य से या तंग आके या हर किसी अलग-अलग ढंग से घर से निकल जाते थे और फिर योगियों का जीवन जीते थे। घर में बोल दो भाई मैं जा रहा हूँ, बोल करके कि ये नहीं है कि कल को कोई परेशान हो, भाई मैं यहाँ यहाँ जा रहा हूँ, मेरा मन, मैं नहीं, संसार में मेरा मन नहीं लग रहा। उनको भी पता हो ठीक है अब ये नहीं मानेगा, वैसे भी मरेगा, उससे अच्छा है जा करके किसी शांत गुफाओं में जा करके संत महात्मा जहाँ रहते हैं, थोड़ा बहुत खाना पकाते हैं, वहाँ रहो जा करके, कुकड़ती ठंड में वहाँ पे या गर्मी में या कहीं ऐसे स्थानों पे एकांत में आपको जीना आ जाएगा। मरना ये कोई बड़ी बात नहीं, बहादुरी नहीं है ये। खैर खुश रहो। अगला सवाल, प्रकृति सिंह, गुरुजी टेक्निकली ayurveda पर रिसर्च कैसे की जा सकती है, प्लीज़ थोड़ा और इस पर चर्चा करें। रिसर्च कई तरह की होती है। एक होती क्लिनिकल रिसर्च। क्लिनिकल रिसर्च मतलब किसी लैब, लैब में बहुत सारे इक्विपमेंट्स, इंस्ट्रूमेंट्स, उपकरणों के द्वारा उस चीज़ को जांचना, परखना, उसको मॉनिटर करना, जैसे डिजिटली किसी चीज़ को मॉनिटर करना कि इसमें मीटर द्वारा किसी ऐसे, ये चीज़ों की रिसर्च होती है। फिर होती है एनिमल ट्रायल, यानी जानवरों पे किसी चीज़ की, जैसे आयुर्वेद की औषधियाँ, ये चीज़ें। फिर होती है ह्यूमन ट्रायल। ह्यूमन ट्रायल में भी होती है जो ऑब्जर्वेशंस, ये सबसे इजी है। डॉक्टर लोग तो बड़ी तरह की रिसर्च कर सकते हैं, लेकिन जो आम इंसान हम और आप हैं, हम ऑब्जर्वेशन करें। फ़र्ज़ करिए किसी का सुबह उठे तो गला खराब था, गले में कफ आ गया, तो इसको थोड़ा शांत बैठ के ऑब्जर्व करा जाए, देखा जाए कि क्यों हुआ ये, कब तक बिल्कुल ठीक थी मैं या बिल्कुल ठीक था मैं, पता चलेगा कल शाम तक कुछ ऐसा नहीं था। फिर मन में आएगा कि ओहो, रात को मैंने दही ले ली थी, तभी तभी कफ आ गया गले में। कई बार लगेगा नहीं, रात को मैंने ठंडा दूध पी लिया था। ये छोटी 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 ऑब्जर्वेशंस को कलेक्ट करिए, इकट्ठा करिए, अपनी भी, अपने आसपास के लोगों की भी पूछ करके। जैसे डॉक्टर्स हैं, वो पेशेंट पास में बैठे उससे कुछ चीज़ें सुनेंगे, ध्यान से सुनेंगे, डॉक्टर साहब मैंने ये किया, मुझे इससे लाभ हुआ, इससे लाभ नहीं हुआ, ये दवाई नहीं कर रही है सर, ये करती है, ये मुझे ठीक लगी। ये भी छोटी छोटी जो बातें हैं, या कभी-कभी आहार के ऊपर कई लोग आपको बोल देते हैं ये मुझे ये आलू नहीं ठीक लगता। क्या होता है आपको आलू से? मुझे आलू खाते एसिड बनता है। आप उसकी प्रकृति देखोगे और जांचोगे, उसको अलग-अलग टाइम पे आलू खिलाओगे और दिन में रात में देखोगे कब करता है उसको, कब नहीं करता है, कितनी मात्रा में करता है। ये सारी रिसर्च है। इसको बोलते हैं कि आपने अपने आप बिना इंस्ट्रूमेंट्स के डेटा कलेक्ट कर लिया, डेटा कलेक्शन। इस डेटा को कलेक्ट करके फ्यूचर में आप अपना तजुर्बा बढ़ा सकते हो। और आज का कार्यक्रम खास इसलिए भी था, मैं आपको बताऊं, आज मैं दिन में कार्यक्रम को शूट कर रहा हूं और पंछियों की आवाज़, बहुत अलग-अलग तरह के पंछी आवाज़ सुनाई दे रही है जो काफ़ी देर से सुनाई नहीं दे रही थी। इनकी आवाज़ इनकी आना ही बंद हो गई थी, लेकिन आज बड़ा सुकून मिला दोबारा से इनकी आवाज़ें सुन करके। खैर, एक सवाल और ले लेते हैं। इसमें ये सवाल भी है और यह एक तरह से आप लोगों के लिए प्रेरणा भी है। ज्योतिमय नाथ जी कहते हैं, गुरुजी प्रणाम, आपका जितना भी diet प्लान वाली वीडियो है मैंने सब देखा और प्रयोग में लाया और 25 किलो वेट घटाया। मेरा हाइट 168 शायद कुछ सेंटीमीटर लिख रहे होंगे, इतना है, और वजन पहले 95 था और अब at present my weight is 70 K G, मतलब 25 किलो घटाया है। तो इन्होंने master weight loss diet plan की वीडियो के नीचे अपना कमेंट दिया है। तो आप लोग भी जो लोग निराश हैं, परेशान हैं, पहले तो इनको शुभकामना देना चाहता हूँ मैं, खुश रहो, खूब योग भी करना। कई लोग कहते हैं कि वेट घटाने के बाद पेट लटक गया, शरीर ढलक गया, थोड़ा स्प्राउट्स, थोड़े सब रंग बिरंगी सब्जियाँ, थोड़ा exercise, थोड़ी मालिश और थोड़े तीखे व्यायाम, दंड बैठक वाले थोड़े तीव्र हो जाएं, थोड़े दमदार हो जाएं थोड़े से, जब आप पतले हो जाते हैं उसके बाद, और थोड़ा संयम, बैलेंस diet, आगे फ्यूचर में डबा डब फिर से नहीं शुरू हो जाना, हल्का देखो दोबारा कभी वज़न नहीं बढ़ता, सजग रहो तो, और ये सब चीज़ें करो जो मैंने बताई, तो शरीर कस भी जाता है। लेकिन जिन लोगों को भी दोबारा से diet की जर्नी शुरू करनी है, आप सामने स्क्रीन पर ऊपर प्लेलिस्ट दी है मैंने, ये WEIGHT LOSS की सीरीज़ है, इसमें सारी वीडियोस WEIGHT LOSS की हैं। आप अच्छे से सुनिए इनको, नोट्स बनाइए और नोट्स बनाने के बाद जो चीज़ें आपको लगता है कि मैं कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, उनको अपने जीवन में लाइए और मुझे बताना कि आपको क्या लाभ हुआ। आज फिलहाल इतना ही। नमस्कार।